Hey everyone, welcome back to TheLaymanWay. And uh, आज के lecture में हम ये uh, देखने वाले हैं कि ऐसे कौन से ट्रिक्स आप यूज़ कर सकते हो Intelligent Guessing के लिए। और ये जो सीरीज़ रहेगी इसमें हम uh, क्या करने वाले हैं, इसमें हम प्रीवियस ईयर जो क्वेश्चन है जीएस के, जो prelims के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, उनमें जो ट्रिक्स लग रही हैं या फिर उनसे हम कुछ जो डिड्यूस करके Intelligent Guessing कर सकते थे या कर सकते हैं आगे, या कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पर्टिकुलर टाइप का पैटर्न फॉलो करती हैं, उनको हम इसमें देखेंगे। तो अगर आप ये सीरीज़ कंप्लीट कर लेते हो, आखिरी एक महीने में हम ये सीरीज़ कर रहे हैं, CSAT का भी सीरीज़ चल रहा है, इसका भी हम स्टार्ट कर रहे हैं, तो ये अगर आप कर लेते हो कर लेते हो तो ट्वेंटी प्लस मार्क्स आप एडिशनल स्कोर कर सकते हो ओवर एंड अबव जितना आपको आता है। अब इसका मतलब ये नहीं है कि पढ़ाई कुछ नहीं करी है और सिर्फ ट्रिक्स के बेसिस पे चल रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पढ़ाई आपको करनी पड़ेगी, है ना। नॉलेज तो है ही आपकी, उसको यूज़ करके थोड़ा बहुत नॉलेज, थोड़ा बहुत Intelligent Guessing कैसे कर सकते हो वो हम देखने वाले हैं इसमें, है ना। तो ये मत समझ लेना कि भाई इसको पढ़ लिया तो हमको अपना कोर्स रिवाइज करने का ज़रूरत नहीं है, ऐसा नहीं है। कोर्स रिवाइज करने का ज़रूरत है ही आपको, प्लस Intelligent Guessing कैसे करनी है वो हम इस कोर्स में सीखेंगे। तो इन वीडियोस के थ्रू मकसद यही है कि आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के थ्रू ये बताया जाए कि कैसे you know tricks applicable होती हैं और क्या-क्या आप चीज़ यूटिलाइज कर सकते हो, right. And if you are new to this channel, do not forget to like, share, subscribe and also recommend these videos to your fellow aspirants as well, है ना। चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं। और इसके साथ साथ एक और मैं बात बता देता हूँ कि CSAT, master CSAT का एक चैलेंज हमने लॉन्च किया है जिसमें हम CSAT master करा रहे हैं सेवन डेज में। So go and check out this course. इसके अलावा इकोनॉमिक्स का भी फ्री चैलेंज uh, उस पर है वेबसाइट पे, so please go and look at that also. इसमें मैक्रो इकोनॉमिक्स के सारे बेसिक कंसेप्ट हमने इसमें कवर कराए हैं। सो लास्ट ईयर काफ़ी क्वेश्चंस इसमें से आए थे, एटी परसेंट क्वेश्चन इसी में से थे। So please go and check this out, please पढ़ो इसको, मैक्रो इकोनॉमिक्स के कंसेप्ट को समझो एंड हमको भी फीडबैक दो कि कोर्स, कोर्स कैसा है, करेक्ट। तो चलिए जल्दी से आगे बढ़ते हैं और आज हम स्टार्ट करते हैं अपना lecture जो कि है tricks for Intelligent Guessing in UPSC Prelims. तो कैसे आप Intelligent Guessing कर सकते हो वो हम इस क्वेश्चन को देखेंगे by doing previous year question. तो चलो पहला क्वेश्चन देखते हैं हम चल के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, which of the following, which one of which one of this the largest exporter of rice. मतलब इन कंट्रीज में से कौन सा लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है, तो कौन सा लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है, लार्जेस्ट एक्सपोर्टर एंड प्रोड्यूसर कौन है राइस का, इंडिया ही है, है ना। तो ये आपको याद होना चाहिए, एटलीस्ट वो चीज़ें याद होनी चाहिए जिसमें इंडिया टॉप पर है। लार्जेस्ट एक्सपोर्टर, प्रोड्यूसर, ये सब वाली चीज़ें जो हैं वो आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। हाँ, और किस में किस में है, पल्सेस में है, मिलेट्स में है, और किस में है, और जूट में भी है शायद, है ना, तो और टी में भी है लार्जेस्ट एक्सपोर्टर। तो ये सब आप देख लेना किसमें किसमें लार्जेस्ट है प्रोड्यूसर, किसमें किसमें लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, किसमें किसमें लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है, है ना। ये सब आपको याद करना है इंडिया के रिस्पेक्ट में, जिसमें इंडिया फर्स्ट नंबर पर है, ठीक है। अब ये देखते हैं, ये अच्छा क्वेश्चन है थर्टी एट वाला, ग्लेशियर पे पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। अब आप इसमें देखो एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ क्या है, 2019 का ये पेपर है, ठीक है। 2019 के पेपर में चौथा ऑप्शन देखो, सियाचिन के बारे में बात किया गया, सियाचिन ग्लेशियर और कौन सी रिवर के पास है, कौन सी रिवर इससे ओरिजिनेट होती है, दैट इज़ नुब्रा, है ना। 2020 में सेम क्वेश्चन पूछा गया है, बस थोड़ा सा लोकेशन चेंज कर दिया कि Siachen glacier is located at, ये पूछ लिया है। तो इसीलिए इंपॉर्टेंट होता है पास्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को एनालाइज करना। अब आप अगर अच्छे से इसको पढ़े होते, ठीक है, ऑप्शंस को, तो आप बता देते कि भाई सियाचिन ग्लेशियर जो है वो नॉर्थ ऑफ नुब्रा वैली में है, उसमें एक ही ऑप्शन था जो नुब्रा से रिलेटेड था और वही ऑप्शन सही था, है ना। तो इस टाइप से यूपीएससी प्ले करता है। तो पिछले पिछले पेपर के एनालिसिस बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, सारे ग्लेशियर्स को देख लेंगे। इसमें हमको क्या पता है कि बंदरपूंछ रिवर यमुना पर है, हाँ ये ये चीज़ सही है, ये हमको एक चीज़ पता है, तो इससे अगर हम बता देंगे तो ए और बी हम दो ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं, ठीक है। यमुनोत्री ग्लेशियर से ओरिजिनेट होता है, बंदरपूंछ वहीं पर है, है ना। बाकी हमको थोड़ा बहुत नहीं पता है ना, बाकी ये सियाचिन हमको पता चल गया कि सियाचिन भी नुब्रा पे है, ये भी सही है, बट टू और थ्री में शायद अगर आपने नहीं पढ़ा होगा तो नहीं बता पाओगे। बारह शिंगरी एक्चुअली चेनाब को ही फीड करता है, बारह शिंगरी से चंद्रा रिवर निकलती है, चंद्रा रिवर फिर जाके आपकी you know उससे मिलती है, भागा रिवर से मिलती है और चंद्रभागा बनाती है, चंद्रभागा को ही हम चेनाब बोलते हैं, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। तो बंदरपूंछ जो है कहाँ पर है, उत्तराखंड में है। कौन सी रेंज है, संकरी रेंज है, ठीक है। कौन सी नेशनल पार्क है वहाँ पे, Govind Pashu Vihar national park and sanctuary है। कौन सी रिवर को फीड करता है, यमुना को, whose source lies above Yamunotri, ठीक है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको याद करनी है। बारह शिंगरी ग्लेशियर के बारे में देख लेते हैं, कहाँ पर है बारह शिंगरी, लाहौल एंड स्पीति में है। चंद्रा देखो चेनाब भी वहीं से ही आती है, ठीक है। तो लाहौल एंड स्पीति से पहले चंद्रा रिवर निकलती है, ठीक है, फिर टांडी पे इसका कॉन्फ्लुएंस होता है भागा रिवर के साथ, फिर ये बना देती है चंद्रभागा और इसका नाम क्या है, चेनब, ठीक है। चंद्रभागा को ही चेनब बोलते हैं। अगला ग्लेशियर कौन सा है, मिलाम ग्लेशियर, कहाँ पर है, उत्तराखंड में। कौन से डिस्ट्रिक्ट में, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट में है। कौन कोई फेमस बायोस्फीयर रिजर्व है, हाँ नंदा देवी आसपास है इसके पंद्रह किलोमीटर में, ठीक है। कौन सी रिवर को फीड करता है, गौरी गंगा को, ठीक है। तो ये याद रखना है, मिलाम ग्लेशियर, गौरी गंगा, पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट, नंदा देवी बायोस्फीयर बगल में है। जेमू ग्लेशियर कहाँ पर है, आपका ये सिक्किम में है, है ना। कंचनजंगा ईस्टर्न हिमालयाज का लार्जेस्ट ग्लेशियर है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। कंचनजंगा है, वहाँ पर रीजन कौन सा है, सिक्किम है, ठीक है। कौन सी रिवर को फीड करता है, तीस्ता रिवर को। तीस्ता रिवर के साथ साथ और भी रिवर्स हैं उसको फीड करता है, बट मेनली कौन सी रिवर है, तीस्ता रिवर, ठीक है। मंदाकिनी रिवर कहाँ से ओरिजिनेट होती है, शोराबारी ग्लेशियर। शोराबारी ग्लेशियर कहाँ पर है, ये भी उत्तराखंड में है, कहाँ पे, केदारनाथ के बगल में, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि शोराबारी ग्लेशियर भी केदारनाथ के बगल में है, उत्तराखंड में। मानस रिवर आपकी कहाँ पे आएगी, मानस भूटान, यहाँ याद आ रहा होगा मानस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी वगैरह, ये सब इधर ही है ईस्टर्न पे, है ना। तो ये सदर्न भूटान भूटान में ओरिजिनेट होता है, ठीक है। Trans boundary river in the trans boundary मतलब भूटान से फिर इंडिया में आती है, ठीक है। तो ये लार्जेस्ट रिवर सिस्टम है भूटान का, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अंडर द रामसर कन्वेंशन, तो रामसर कन्वेंशन क्या है, किसके ऊपर डील करता है, प्रोटेक्शन ऑफ वेटलैंड्स के ऊपर डील करता है ना, वेटलैंड्स के कंजर्वेशन से डील करता है, ठीक है। पहला देखते हैं, under the Ramsar convention it is mandatory on the part of the government of India to protect all wetlands on the territory of India. क्या गया, ऑल, ऑल क्या है, एक्सट्रीम स्टेटमेंट है, है ना, ऑल वेटलैंड, सारी वेटलैंड, बहुत ही दावे के साथ बात हो रही है, गलत हो गया, पहला गलत हो गया तो ये, ये और ये चला गया, ठीक है, तो थ्री तो सही है, हमको बस टू पढ़ना है। Wetlands conservation and wetlands conservation rules were framed by the government of India based on the recommendation of Ramsar Convention, सही है, क्योंकि रामसर कन्वेंशन डील करता है किससे, कंजर्वेशन और मैनेजमेंट से ही तो डील करता है, तो रूल्स भी तभी आए होंगे, राइट। रामसर कन्वेंशन 2010 से पहले आए हैं, है ना, तो बाद में रूल्स आए हैं, ये 2010 लिखा हुआ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। फेयरली सिंपल, है ना। कब आया था रामसर कन्वेंशन, 1982 में, हमारे रूल्स कब आए, 2010 में, तो जब रूल्स बाद में आए हैं, कन्वेंशन पहले आया, तो उसके ऊपर बेस्ड होगा ना, ठीक है, तो ये पढ़ लेना आप आराम से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ पे टेक्निक डिस्कस कर रहे हैं कैसे करना है, ऑप्शंस आप खुद ही से ही पीडीएफ में पढ़ लेना, ठीक है। 41 देखते हैं, agriculture soil release nitrogen oxides into the environment, okay, cattle releases ammonia into the environment, poultry industry poultry industry releases reactive nitrogen compounds in the environment. आप देखो ये किस पे क्वेश्चन बेस्ड है, नाइट्रोजन साइकिल पे, पूरा का पूरा क्वेश्चन नाइट्रोजन साइकिल पे बेस्ड है, ठीक है। अब नाइट्रोजन साइकिल अगर आपने पढ़ी होगी तो आपने पता, आपको पता होगा कि सॉइल से नाइट्रोजन रिलीज होता है, डीनिट्रिफिकेशन बैक्टीरिया जो होते हैं वो वापस जो है नाइट्रोजन को एटमॉस्फेयर में रिलीज़ कर देते हैं, ठीक है। तो पहला हो गया सही कि जो एग्रीकल्चर सॉइल है वो नाइट्रोजन ऑक्साइड रिलीज़ करते हैं एनवायरनमेंट में, ये चीज़ सही है, ठीक है। और नाइट्रोजन का सोर्स कहाँ से है, काउडंग जो होता है, cattle releases ammonia into the environment, सही है। जो काउडंग होता है वो रिच सोर्स है ऑर्गेनिक मैन्योर का, है ना, उसमें नाइट्रोजन वगैरह रहता है, ठीक है, तो इसीलिए तो उसको एज अ मैन्योर यूज़ करते हैं, तो ये भी सही है। उनके काउडंग जो होती है उसमें अमोनिया रहता है, येस रहता है। पोल्ट्री इंडस्ट्री जो है, है ना, चिकन वगैरह वाली, releases reactive nitrogen compounds in the environment, ये भी चीज़ सही है, ठीक है। अब देखो अगर ये नहीं भी मालूम है ना थर्ड वाला, तो वन और टू किस में सही है, वन और टू सिर्फ एक ही ऑप्शन में सही है जो कि डी है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ठीक है, समझ में आ गया, डी हो जाएगा। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, what is the what is common to the places known as Aliyar, Isapur, Kangsabati, Kangsabati. अब ये तो आपको पता होना चाहिए तभी कर पाओगे, शायद न्यूज़ में था उस टाइम, 2019 का पेपर है, है ना, इसमें कोई लॉजिक नहीं लग रहा है, ठीक है। ट्रॉपिकल देख लेते हैं कुछ और अगर लॉजिक लग रहा हो, which are the common places known as Aliyar, Isanpur and Kangsabati, tropical rain forest, underground cave system, water reservoirs, recently discovered uranium deposits. अच्छा देखो ये तो नहीं लग रहा, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट तो नहीं लग रहा है ना, अंडरग्राउंड केव सिस्टम हो सकता है, वाटर रिजर्वायर्स हो सकते हैं, ये हो सकता है, बस एक ही ऑप्शन एलिमिनेट हो रहा है, कुछ कर नहीं सकते इसमें ना, आता है तो आता है, नहीं आता है तो नहीं आता है, ठीक है।
इसको छोड़ देते हैं। <clears throat> Why are the dew drops not formed? Again not आ गया, तीन बार हमने अंडरलाइन कर दिया इस नॉट वर्ड को। Not formed on the cloudy night. Dew drops जो हैं वो क्लाउडी नाइट्स में क्यों नहीं बनती हैं? तो सबसे पहले तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि ड्यू बनती कैसे है, ड्यू कैसे बनता है। जब आप, अ, क्या बोलते हैं, लेट से आप यू नो ठंडी पानी की बॉटल फ्रिज से उठा के बाहर रख देते हो, ठीक है, और मॉइस्चर होता है जब विंड में, तो जब विंड कांटेक्ट में आती है इस ठंडी बॉटल से तो वो क्या करती है, कंडेंस कर देती है अपना वाटर वेपर इसके ऊपर, तभी तो पानी की ड्रॉपलेट्स ये बॉटल के ऊपर आ जाती हैं, है ना। ऐसे ही कंडेंसेशन होता है, ऐसे ही ड्यू, ऐसे ही ड्यू भी बनता है। ड्यू कब बनता है? जब क्ला-, जब बहुत ही ठंड होती है। ठंड में क्या होता है, जब आप ठंड में सुबह उठते हो तो आप देखते हो ना घास के ऊपर पानी पानी ड्यू सा रहता है या लीव्स के ऊपर ड्यू सा रहता है। वो क्यों होता है? क्योंकि भाई एयर में मॉइस्चर होता है और एयर जब कोल्ड ऑब्जेक्ट के कॉन्टैक्ट में आती है तो वो अपना वाटर वेपर कंडेंस कर देती है, है ना। ऐसे ही होता है। अब देखो, अब क्या बोल रहा है, क्लाउडी नाइट है। क्लाउडी नाइट मतलब क्लाउड्स हैं, ठीक है। तो जनरली हमारा अर्थ का हीट बैलेंस काम कैसे करता है, दिन में हीट आती है, अर्थ हीट को अब्जॉर्ब कर देती है, रात में उसको एमिट कर देती है, है ना, ऐसे ही होता है। और, अ, सर्दियों में क्या होता है, ये जो हीट आती है वो कम हो जाती है क्योंकि डे शॉर्ट हो जाता है, है ना, तो लूज जल्दी कर देती है, तो लैंड ठंडी हो जाती है ना, लैंड ज़्यादा जल्दी ठंडी हो जाती है और बहुत ठंडी हो जाती है ना। तो फिर जब विंड इसके कॉन्टैक्ट में आती है ठंडी लैंड के, और तो वो अपना वाटर वेपर कंडेंस कर देती है। ये कंसेप्ट होता है ड्यू फॉर्मेशन का, है ना, विंटर्स में। अब बोल रहा है कि क्लाउडी जब नाइट्स होती है, जब क्लाउड्स आ जाते हैं तो क्यों ड्यू फॉर्म नहीं हो पाता है। तो चलो देखते हैं क्या बोल रहा है। Clouds absorb the radiation release from the earth surface. अच्छा, clouds reflect back the earth radiation. अच्छा, the earth surface would have low temperature on cloudy nights. Okay, clouds reflect the blowing wind to the ground level. ये तो बकवास है, ठीक है। देखो क्लाउडी नाइट्स में क्या होता है कि जब इसमें मैकेनिज्म क्या है कि अर्थ जो है, जो उसने रिसीव करी डे में हीट, उसको वो रिलीज़ करेगी, है ना, रात में रिलीज़ करेगी। तो जब क्लाउडी नाइट्स नहीं होती ना तो ये रिलीज़ होके ऊपर चली जाती है एटमॉस्फेयर में हीट, ठीक है। बट जब क्लाउड्स होते हैं तो क्लाउड्स क्या करते हैं कि इसको यहाँ से लेके इसको फिर से रिफ्लेक्ट बैक नीचे कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो लैंड है वो ठंडी हो ही नहीं पाती, समझ में आ रहा है, ये लैंड ठंडी हो ही नहीं पाती, लोअर लेयर ऑफ एटमॉस्फेयर जो है वो ठंडा हो ही नहीं पाता, क्योंकि जो क्लाउड्स हैं वो हीट को वापस अंदर रिफ्लेक्ट कर देते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन था, ये आपको मालूम होना चाहिए तभी कर पाओगे, है ना। <clears throat> ठीक है, एक मिनट, फोर्टी फिफ्थ देखते हैं। The forty fourth amendment to the constitution of India introduced an article placing the election of the prime minister beyond the judicial review. अच्छा, एक बात, अब ये अमेंडमेंट आ गया तो एक बार मैं बता देता हूँ, कुछ कुछ अमेंडमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। फोर्टी फोर्थ हो गया, ठीक है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हो गया जिसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी बोलते हैं, ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है। एट्टी सिक्स्थ हो गया, ठीक है, जिसमें राइट टू एजुकेशन आया था। नाइन्टी सेवन्थ हो गया जिसमें हमारा कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ के बारे में बात हो रही है, ठीक है, और आपके ये जो पी आर आईज़ और यू एल बीज़ वाले अमेंडमेंट्स हैं वो इंपॉर्टेंट हो गए, ठीक है। तो ये सब काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये आपको खुद से पढ़ना है, seventy third amendment, seventy fourth amendment, ठीक है। तो ये लक्ष्मीकांत के एंड में ना एनेक्शर्स दिए हुए हैं, वहाँ पे आपके ये सारे अमेंडमेंट्स कवर्ड है, तो वहाँ से आप जाके एक बार उसको देख लेना कि क्या क्या अमेंडमेंट्स हैं वहाँ पर, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स है पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। सिक्सटी फर्स्ट अमेंडमेंट हो गया जिसमें वो एज रिड्यूस करी गई थी, है ना, ट्वेंटी टू से एटीन वोटिंग एज रिड्यूस करी गई थी इसमें, तो ये सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो इस पर क्वेश्चन पूछ लेते हैं कभी बार। अब देखते हैं, पढ़ते हैं। फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट जो था to the constitution of India introduce an article placing the election of the prime minister beyond the judicial review. अभी क्या है, जुडिशियल रिव्यू सबका हो सकता है, ठीक है, तो ये तो बकवास ही चीज़ हो गई कि प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन जुडिशियल रिव्यू में नहीं है, ऐसा तो नहीं होता है ना। सुप्रीम कोर्ट अगर कोई भी दिक्कत होती है इलेक्शन में तो सुप्रीम कोर्ट प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करता है, और प्राइम मिनिस्टर का तो लोकपाल भी देखता है ना, प्राइम मिनिस्टर लोकपाल के भी जुरिस्डिक्शन में आता है। जुडिशियल रिव्यू हर किसी का हो सकता है, ठीक है, ऐसा तो बहुत ही वेग चीज़ हो जाएगी ना, टिरनी हो जाएगी एग्जीक्यूटिव की, तो जुडिशियल रिव्यू हर चीज़ का होता है, ठीक है, तो प्राइम मिनिस्टर का भी जुडिशियल रिव्यू होता है, ये गलत है। Supreme Court of India struck down the ninety ninth amendment to the Constitution of India as being violative of independence of judiciary. क्या था नाइन्टी नाइन्थ अमेंडमेंट? एनजेएसी पे था, नेशनल जुडिशियल अपॉइंटमेंट कमीशन पे था, तो इसको स्ट्रक डाउन कर दिया था। हाँ, स्ट्रक डाउन कर दिया था। उन्होंने बोला था अनकॉन्स्टिट्यूशनल है क्योंकि आप जुडिशरी के अफेयर्स में इंटरफेयर कर रहे हो। उसमें क्या था, क्यों स्ट्रक डाउन किया था? क्योंकि गवर्नमेंट ने इसमें बोला था कि हम अपने साइड से एक लॉ वाला मिनिस्टर रखेंगे इसमें, है ना, और फिर मेजॉरिटी से डिसीजन लिए जाएंगे। कोली कोलिजियम को हटा के ये एन जे ए सी लाने वाले थे लोग, ठीक है, तो इससे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी हैम्पर हो रही थी, है ना, तो इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ने इसको अन इनवैलिड डिक्लेयर कर दिया, अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर कर दिया, क्योंकि ये एक बेसिक स्ट्रक्चर है कॉन्स्टिट्यूशन का, ठीक है, इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी। तो सर ये भी गलत है, है ना, नहीं नहीं सॉरी सॉरी ये गलत नहीं है। Supreme Court India struck down ninety nine amendment, yes ये सही है, ये गलत है, तो आंसर क्या हो जाएगा, बी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> और ये आप पढ़ लेना आराम से, ठीक है, क्या बोलता है ये आर्टिकल, एक मिनट <clears throat> देख लेते हैं। हाँ कुछ नहीं था इसमें, ऐसा कुछ बताने वाला नहीं है। आगे बढ़ते हैं। फोर्टी थर्ड क्या बोल रहा है, in the context of proposals to the use of hydrogen enriched C N G. ध्यान से पढ़ो इस क्वेश्चन को, हाइड्रोजन एनरिच्ड सी एन जी मतलब नॉर्मल जो सी एन जी होता है, जो सी एन जी वाले ऑटो होते हैं ना, उसमें फुल सी एन जी यूज़ होता है, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस यूज़ होती है। अब इसमें क्या बोल रहा है कि हम इसको हाइड्रोजन मिला देंगे इसमें, ठीक है, hydrogen plus C N G use करेंगे instead of total C N G, instead of hundred percent C N G अब हम हाइड्रोजन और सी एन जी का मिक्सचर यूज़ करेंगे, ठीक है, ये बोल रहा है। As a fuel for the buses in the public transport, public transport में एज अ फ्यूल यूज़ करेंगे, ठीक है। अब उसके लिए कुछ कुछ स्टेटमेंट्स दिए हुए हैं, बताना है कौन सी सही है और कौन सी गलत है, ठीक है। पहला क्या है, the main advantage of the use of hydrogen C N G is the elimination of carbon monoxide emissions, ठीक है। इसमें ये वाले फ्यूल को यूज़ करके हम जो कार्बन मोनोऑक्साइड है उसको कम्प्लीटली एलिमिनेट कर देंगे, मतलब हंड्रेड परसेंट एलिमिनेशन हो जाएगा। ऐसा हो सकता है क्या? अगर आपका कार्बन है इधर, अगर ये C N G, C N G में क्या होता है, मीथेन होता है, नेचुरल गैस क्या होता है, सी एच फोर, अगर इसमें सी एच फोर है और थोड़ा इनकम्प्लीट कंबशन हुआ तो कार्बन मोनोऑक्साइड तो बनेगा ही, ठीक है। हमने जब हम पूरा हंड्रेड परसेंट यूज़ कर रहे थे तो कार्बन मोनोऑक्साइड ज़्यादा बन रहा था, ठीक है। हाइड्रोजन वाला यूज़ करेंगे तो कम बनेगा, बट बनेगा तो, है ना, ऐसा तो नहीं कि एलिमिनेट हो जाएगा, बनेगा तो, क्योंकि आपका कार्बन इधर है तो बनेगा तो। तो ये क्वेश्चन हो, ये क्या हो गया, गलत हो गया, एलिमिनेशन तो नहीं होगा, है ना, कम हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा, बट एलिमिनेट नहीं होगा। तो पहला गलत हो गया, पहला हम गलत कर देते हैं, ठीक है। अब या तो दो या इन दोनों में सब कोई भी अगर एक स्टेटमेंट आप बता देते तो सही है, तो आपका ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। दूसरा देखते हैं, hydrogen C N G as a fuel reduces carbon dioxide and hydrocarbon emission, ये तो हम सही है, है ना। जब पूरा सी एन जी हम यूज़ कर रहे थे तो ज़्यादा कार्बन अवेलेबल था, तो जब अनबर्निंग हो रही थी, जब अनबर्न हाइड्रोकार्बन बन रहे थे तो वो ज़्यादा बन रहे थे, और जब हाइड्रोजन हमने यूज़ कर दिया तो इस वाले पार्ट को हमने कम कर दिया, इस वाले पार्ट को कम करने से क्या हुआ, हमारे जो कार्बन डाइऑक्साइड है और हाइड्रोकार्बन है वो कम बनने लगे, राइट। <clears throat> तो ये सही हो गया। अब ये सही हो गया तो आंसर हमारा आ गया ऑटोमेटिकली टू एंड थ्री, है ना। ऐसे कर सकते थे आप, यह पढ़ लेना आराम से। फोर्टी सिक्स देखते हैं। <clears throat> अब देखो, अब एक चीज़ और बता देता हूँ, जो ऐसे क्वेश्चन होते हैं ना जिसमें ऐसे बड़े बड़े से स्टेटमेंट होते हैं, बहुत बड़े बड़े से क्वेश्चन होते हैं, वो सबसे ईजीएस्ट क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। क्योंकि यूपीएससी का क्या होता है, ऐसे क्वेश्चन देखिए आपको डराना, ठीक है, मकसद क्या होता है, डराना। क्योंकि लोग क्या करते हैं, पहले कोई पेपर देखेंगे ना, देखेंगे इतना बड़ा क्वेश्चन है, कौन पढ़े, छोड़ो हटाओ। बट इसमें ऑप्शंस और ये जो होते हैं ना ऐसे सेट होते हैं कि आपको बस एक ही स्टेटमेंट पढ़ना है और आपका आंसर आ जाएगा। तो कभी भी ऐसे क्वेश्चंस को स्किप मत करना एग्जाम में, जो ऐसे लग रहा हो बड़ा है अब मैं पढ़ नहीं पाऊँगा, है ना, तो स्किप कर दिया, वो सबसे ईजीएस्ट क्वेश्चन होते हैं और वो सबसे स्कोरिंग क्वेश्चन होते हैं, ठीक है। तो इसको तो कभी मत छोड़ना। अब देखो इस, इस एग्जाम्पल से मैं आपको बता दूंगा ऐसा क्यों है, ठीक है। अब ये देखो, अगर आप ऑप्शन देखोगे इसके तो वन एंड टू थ्री फोर, एक कोई ऑप्शन आप एलिमिनेट कर पाओ तो आपका आंसर आ जाएगा। पहला क्वेश्चन देखते हैं, पहला ऑप्शन देखते हैं, the motion to impeach a जज of Supreme Court can not be rejected by the speaker of the Lok Sabha as the जज इंक्वायरी एक्ट। अब देखो ये ना बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिसमें जब हम इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पढ़ते हैं तो उसमें हम ये पढ़ते हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जज को इम्पीच कैसे किया जाता है। तो कैसे इम्पीच किया जाता है, पचास मेंबर या फिर सौ मेंबर का रिजोल्यूशन पास होता है राज्यसभा या लोकसभा में, है ना, ऐसे पास होता है। उसके बाद ये कहाँ जाता है, उसके बाद ये स्पीकर या चेयरमैन के पास जाता है, है ना, वो उसको अप्रूव करता है, तभी ये आगे इंक्वायरी कमेटी इस्टेब्लिश होती है और वो इन्वेस्टिगेट करती है। अगर ये अप्रूव नहीं <coughs> सॉरी अगर ये अप्रूव नहीं करता है तो आगे पास ही नहीं होता ये, ठीक है। तो ये इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि ये रिजेक्ट हो ही नहीं सकता, can not be rejected, it can not be rejected. गलत हो गई स्टेटमेंट, एक्सट्रीम भी है, और अगर आपको थोड़ा बहुत पता है तो आप इसको गलत कर दोगे तुरंत। वन को आप गलत कर दो, वन को आपने गलत कर दिया, ये गलत हो गया, क्या बचा बी और सी। बी और सी में हमको पता है थ्री सही है, हमको बस कौन सी स्टेटमेंट पढ़नी है, फोर। तो ये जो चार स्टेटमेंट का बड़ा क्वेश्चन है वो बस दो स्टेटमेंट में ड्रिल डाउन हो गया, ठीक है। अब चौथा पढ़ लेते हैं क्या बोल रहे हैं। If the motion of the impeachment of a जज is taken up for voting, the law requires the motion to be backed by each house of the parliament and supported by a majority of total membership of the house and not less than two third of the total membership of that house present at voting. सही है।
अगर पास करना होता है सुप्रीम कोर्ट का जज का इम्पीचमेंट इतना डिफिकल्ट क्यों है? क्योंकि दोनों हाउसेस से मेजॉरिटी से पास होना चाहिए, पहले तो एब्सोल्यूट और उसके बाद टू थर्ड मेजॉरिटी से पास होना चाहिए। समझ में आ रहा है? मेजॉरिटी उसको सपोर्ट करे और two third present and voting उसके फेवर में वोट करे, तब जाके जो है मोशन पास होता है ना। तो तो ही इम्पीच होता है ये, है ना। तो फोर्थ सही है, सी सही हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया सी। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, इसमें कुछ नहीं है। लक्ष्मीकांत नॉर्मल पढ़िए तो आप कर सकते हो उसको, है ना। फोर्टी एट देखते हैं। Coal sector was nationalised by the government of India under Indira Gandhi, सही है। कोल सेक्टर कब इंटर कब हुआ था? 1969 के आसपास हुआ था, नाइनटीन सिक्सटी सिक्सटी नाइन में, है ना। उसी टाइम ये नेशनलाइज हुआ था, तब इंदिरा गांधी की सरकार थी, सही है, ठीक है। पहला सही हो गया तो दो ऑप्शन आ गए मेरे पास, ये और ये, ठीक है। अब देखो, मान लो अगर ये, अब पहले हम एक एक क्वेश्चन करके पढ़ लेते हैं, फिर देखते हैं कि एलिमिनेशन से कैसे करेंगे। Now the coal blocks are allocated on the lottery basis. Lottery basis पे होता है क्या? ऑक्शन बेसिस पे होता है ना, वो स्कैम देखा था ना, कोल ब्लॉक ऑक्शन स्कैम, तो ऑक्शन के बेसिस पर होता है, बहुत ही फेमस स्कैम है, तो ऑक्शन के बेसिस पर होता है, लॉटरी तो नहीं होता है ना। तो ये तो गलत हो गया, टू गलत हो गया, टू गलत करो आप, ये गलत हो गया, ये गलत हो गया। हमने देखा था वन और डी में कोई ऑप्शन था तो वन हो गया ऑप्शन, ठीक है। अब अल्टरनेटिवली और कैसे कर सकते हो उसको? थर्ड ऑप्शन देखो, थर्ड ऑप्शन क्या बोला है? Till recently India imported coal to meet the shortages of domestic supply, but now India is self sufficient in coal production. Self sufficient है क्या कोल प्रोडक्शन में? नहीं, एक ही दो तो कंपनी है, कोल इंडिया ही तो प्रोड्यूस करती है, सेल्फ सफिशिएंट तो कैसे ही हो सकता है, वो फुल हंड्रेड परसेंट कैपेसिटी पे थोड़ी ऑपरेट करती है। और इंडिया में जो कोल आता है वो, वो जो कोल प्रोड्यूस होता है वो बहुत ही ऐश वाला कोल होता है ना, और कुछ कुछ एप्लीकेशन में हमको ऐशलेस कोल भी चाहिए होता है, तो वो बाहर से इम्पोर्ट होता है, इम्पोर्ट तो कोल का बंद नहीं हुआ है ना, तो ये थर्ड गलत हो गया। अगर आप वैसे भी कर दो कि थर्ड गलत है तो ये तीन ऑप्शन चले गए डायरेक्ट, सिर्फ वन हो गया है ना, और वैसे भी कर सकते हो, तो ईजी क्वेश्चन है, एलिमिनेशन टेक्निक से ही होगा ये, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> द पार्लियामेंट, पार्लियामेंट में प्रिवेंशन ऑफ डिस्क्वालिफिकेशन एक्ट है 1959, exempts the several post from disqualification on the grounds of office of profit. क्या पता, नहीं पता, नहीं पता, ये देख लेते हैं, डाउट वाली कैटेगरी में डाल देते हैं। दूसरा क्या है, the above mentioned act was amended five time. <laughs> अरे ये कौन पढ़ता है, ये थोड़ी कोई पढ़ता है कि कितना कोई सा एक्ट कौन सा कितनी बार अमेंड हुआ है, अनटिल अनलेस बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट नहीं है, जैसे प्रीएम्बल वाला है वो हमको पता है एक बार अमेंड हुआ है क्योंकि इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब ये तो, ये तो कितना ही, मतलब ऐसा कोई न्यूज़ में भी आर्टिकल नहीं है ना, तो कैसे बताओगे। चलो छोड़ो, ये भी नहीं पता, ये भी नहीं पता। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, the term office of profit is well defined in the constitution. अब ये हमको पता है ये तो गलत स्टेटमेंट है, क्योंकि office of profit is not defined in the constitution, ये क्लियरली लिखा हुआ है uh, किसमें, लक्ष्मीकांत में, कि office of profit is not defined in the constitution. ये सुप्रीम कोर्ट ने और उसके जो कन्वेंशन हैं उससे डिफाइन होता है ना ऑफिस ऑफ प्रॉफिट। तो थर्ड गलत हो गया। थर्ड हम गलत कर देते हैं, बी गया, सी गया, डी गया, तो वन एंड टू अपने आप आंसर आ गया, ठीक है। तो सारे स्टेटमेंट्स आपको ज़रूरी नहीं है आपको पता हो, कोई एक आध दो पता है उससे भी आंसर आ जाता है, समझ में आ रहा है। तो इस टाइप से एलिमिनेशन काम करता है अपना। आगे देखते हैं, 47 देखते हैं। <clears throat> The ninth schedule was introduced in the constitution of India during the prime ministership of. Ninth schedule कब आया था? 1951 में आया था, है ना। फर्स्ट अमेंडमेंट था 1951 में आया था। 1951 में कौन थे अपने प्रेसिडेंट? जवाहरलाल नेहरू थे, सबको पता है, है ना। तो ये हो गया आंसर इसका, सिंपल है। इसमें बस आपको ये पता होना चाहिए कब आया था ये, 1951 में आया था और सब पढ़ते हैं। शेड्यूल जब आप पढ़ते हो 12 शेड्यूल, तो उसमें ये 9 शेड्यूल जब पढ़ते हो तो उसमें लिखा रहता है कि 1951 में आया था ये। बात ये है कि आपने कितनी बार रिवाइज़ किया है तभी ये आपको ईयर याद रहेगा, नहीं तो याद नहीं रह पाएगा, समझे। आगे बढ़ते हैं। <clears throat> Fiftieth, under which schedule of the constitution of India can the transfer of tribal land to private properties, sorry private parties for mining be declared null and void. देखो ये शेड्यूल की बात कर रहा है, किसी शेड्यूल की बात कर रहा है, तो जो हमारे 12 शेड्यूल्स हैं उनमें से कोई एक शेड्यूल की बात कर रहा है, ठीक है। अब आगे क्या बोल रहा है, can the transfer of tribal lands, किसके बारे में बात कर रहा है, ट्राइब्स के बारे में बात कर रहा है, ठीक है। तो ट्राइब से रिलेटेड, ट्राइब से रिलेटेड कौन से आर्टिकल है? फिफ्थ शेड्यूल है हमारा, फिफ्थ शेड्यूल में शेड्यूल एरियाज और शेड्यूल ट्राइब्स, शेड्यूल एरियाज और ट्राइबल एरियाज की बात करी गई है, उसके एडमिनिस्ट्रेशन की। सिक्स्थ शेड्यूल है, सिक्स्थ शेड्यूल में क्या है, सॉरी सिक्स्थ शेड्यूल में क्या है, एक मिनट कहाँ गया, सिक्स शेड्यूल में क्या है, ए एम टी एम वाला है, असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के एडमिनिस्ट्रेशन की बात की गई है ना। यही दोनों आर्टिकल, यही दोनों शेड्यूल्स हैं, और किसी में ट्राइबल एरियाज की बात की गई नहीं गई है। देख लेते हैं, थर्ड, फिफ्थ, नाइन्थ, ट्वेल्थ, कौन सा है, फिफ्थ है ना। अगर सिक्स्थ होता तो हम फिर भी सोच सकते थे, बट अभी तो सिक्स्थ है नहीं, तो फिफ्थ हो गया इसका आंसर, ठीक है। तो आज का लेक्चर इतना ही है, है ना। आ, अगले लेक्चर में और क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। For more such lectures you can visit our website W W W dot TheLaymanWay dot com, जहाँ पे खूब सारे फ्री कोर्सेज अवेलेबल हैं। आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं seven seven two four double eight six two five one पे अगर आपको कोई क्वेरी है prelims के रिगार्डिंग, मेंस के रिगार्डिंग, या स्ट्रैटेजी कैसे फॉलो करनी चाहिए, क्या फॉलो करनी चाहिए। You can book our session also, जिसमें हम आपको एक घंटे का मेंटर्ड सेशन देते हैं to guide you towards prelims and mains, तो वो भी आप चेकआउट कर सकते हैं। इसके साथ साथ हमारे वेबसाइट पे बहुत सारे फ्री कोर्सेज भी अवेलेबल हैं और पेड कोर्सेज भी अवेलेबल हैं। So go and check it out. Thank you so much. पढ़ते रहिए, हार्डवर्क करते रहिए। अगले लेक्चर में मिलते हैं। Bye bye and take care.